हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो यहाँ से हम लोग एनएलएम शुरू कर रहे हैं और हर एक कॉन्सेप्ट आपको ढंग से सिखाया जाएगा, मतलब ढंग से आपको इंटरेस्ट के साथ चीज़ें समझ आ जाएंगी बिल्कुल साफ तरीके से, ठीक है। तो कई बार ऐसा देखते हैं फर्स्ट लॉ की क्या ही ज़रूरत है यार, सेकेंड लॉ से पता लग ही जाता है नेट फोर्स जीरो एक्सेलरेशन जीरो का। ऐसा अगर सोचते हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे होंगे आप, बहुत बड़ी गलती। मतलब आपको कभी भी समझ नहीं आएगा कि frame of reference में inertial frame non inertial frame है क्या, सूडो का इस्तेमाल कब नहीं होगा कब होगा, समझ नहीं पाएंगे आप, ठीक है। तो समझना जरूरी है इस चीज़ को। तो चलिए देखते हैं जो आपने पढ़ा हुआ है नाइन्थ टेंथ के हिसाब से, वहीं से अगर शुरू करें, an object at rest tends to stay at rest, ठीक है। Not only tends to, मतलब वो रहना ही चाहेगा, रहता ही है, ठीक है। And an object in motion tends to stay in motion, हमेशा चाहेगा, unless acted upon by an external force, जब तक उस पर एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं किया जाए, ठीक है सर। अब एक सिंपल uh, एग्जांपल के साथ चलेंगे, फिर मैं ये simple terms, object naturally want to keep doing what what they are they are doing, ये मैंने वैसे ही लिख दिया था फिलोसफी के हिसाब से, ठीक है। जब आप देखेंगे तो लाइफ में भी ये चीज़ें उतनी ही वैलिड है, ठीक है। तो चलिए अगर आप हम यहाँ पे देखें तो क्या होगा और यहीं से frame of reference कैसे समझ जाएंगे वो मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखो एक ऑब्जेक्ट है बेटा एम मास का, और ये we velocity से मूव कर रहा है स्पेस में, कोई फोर्स नहीं है इस पर, या on the smooth horizontal surface है और कोई भी फोर्स नहीं है इस पर। तो क्या कहेंगे, फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि ये जन्म जन्म तक ये इसी वेलोसिटी से चलता रहेगा, ना तो मैग्नीट्यूड बदलेगा वेलोसिटी का, ना तो डायरेक्शन चेंज होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस पे एफ नेट जीरो है, ठीक है। समझते जाइएगा, एफ नेट जीरो है, जरा ध्यान से समझिएगा। एट द सेम टाइम एक और ब्लॉक आपने देखा जो स्टेशनरी है, आप देख रहे हैं जो स्टेशनरी है, इसकी वेलोसिटी जीरो है, इस पे भी एफ नेट जीरो है सर, इस पे भी एफ नेट जीरो है। तो अगर इस पे भी एफ नेट जीरो है तो क्या होगा सर, ये भी ऑलवेज ऐसा ही रहेगा, जन्म जन्म तक ये स्टेशनरी ही दिखेगा, ये laws of motion कहता है, ठीक है सर। अब जरा सोचिए कि अगर इसके पीछे एक ऐसा ऑब्जर्वर आ जाए जिसके पास बड़ी सी गाड़ी हो, ठीक है, और वो छत से बाहर देख रहा हो, आजकल ऐसा फैशन छत से बाहर निकलते हैं, तो छत से बाहर देख रहा हो, और अगर ये कार एक्सेलरेट हो रहा है विथ ए, अब मुझे एक बात बताइए, इस आदमी को ये क्या दिखेगा? इसकी वेलोसिटी चेंज होती दिखेगी। जरा ध्यान से समझिएगा कि भाई ग्राउंड से आपने देखा, ग्राउंड से देखा दोनों, ये स्टेशनरी था और ये मूव कर रहा था, तो ऐसा ही रहेगा क्योंकि इस पर नेट फोर्स नहीं लग रहा है। बड़ी अच्छी बात है। अब अगर आपसे कह दिया जाए कि इसी टाइम पे एक ऐसे फ्रेम की बात कर ली हमने, एक ऐसे फ्रेम की बात कर ली जो एक्सेलरेट हो रहा था, तो अगर यहां से कोई देखता है तो ये तुरंत कहेगा भैया एम की वेलोसिटी बदल रही है, ये इस तरफ चलना शुरू हो गया, तो ये थ्योरी गलत होगी ना सर। ऐसा तो हुआ नहीं, इस पे तो कोई फोर्स लगा नहीं, इस पे भी कोई फोर्स लगा नहीं, देखने वाला एक्सेलरेट कर रहा था। तो यहीं से inertial frame of reference की बात आती है। इसका मतलब ये हुआ सर कि ऐसा हमेशा नहीं दिखेगा, सभी को ऐसा ये नहीं दिखेगा, सभी जितने भी, अ, ऑब्जर्वर हो सकते हैं उन सभी ऑब्जर्वर को यही नहीं दिखेगा, लेकिन जिनको ऐसा दिखेगा, मतलब द ऑब्जर्वर, जो भी ऑब्जर्वर ले लें, किसी भी ऑब्जर्वर के लिए, which who is observing this situation, who is observing this situation, and he finds if F is 0, if F net is 0, no change in state of motion or state of rest. अगर किसी को ऐसा देख करके पता लगता है कि अगर नेट फोर्स नहीं है तो change in state of motion नहीं होगा, change in state of rest नहीं होगा, मतलब इन टोटलिटी ए जीरो होगा। स्टेट ऑफ मोशन नहीं बदल रहा है, स्टेट ऑफ रेस्ट नहीं बदल रहा है, it means there is no acceleration, मतलब ए जीरो है। तो ऐसा जिस भी ऑब्जर्वर को दिख रहा है उन सभी ऑब्जर्वर को हम एक नया नाम देते हैं और उसको कहते हैं inertial frame of reference. इसी को कहते हैं inertial frame of reference. समझ आई बात? इसी को क्या कहेंगे? Inertial frame of reference. और जहां से ऐसा नहीं दिखेगा उसको बोलेंगे non inertial, inertial frame of reference. बात समझ आई? Then first law itself is the definition of inertial frame of reference. अगर आपसे कोई पूछता है कि inertial of, inertial frame of reference का जो कॉन्सेप्ट है वो कहां से आता है, it is embedded in first law itself, it is hidden in first law itself. बात समझ आई? तो अब समझ आया कि कोई भी अगर पूछता है कि inertial frame of reference किसको कहते हैं, आप क्या कहोगे? भैया जी जहां से अगर रियल में फोर्स जीरो है तो एक्सेलरेशन भी जीरो है, जो ऑब्जर्वर ऐसा देख पा रहा है उसी को inertial frame of reference बोलते हैं, और जो ऐसा नहीं देख पाएगा उसको नॉन इनर्शियल बोलेंगे, जिसको हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे जब हम स्यूडो फोर्स समझ रहे होंगे। तो यहाँ तक बात समझ आ गई। तो सीधे मुद्दे की बात क्या समझ आया? अगर एफ जीरो है तो एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, बट ऐसा सदैव नहीं होगा। जहां से ऐसा होगा, जिसको ऐसा दिखेगा उसी को inertial frame of reference बोलते हैं। खत्म कहानी। तो अब हमें याद रखना है कि भैया laws of motion valid होगा अगर हम inertial frame of reference में होंगे। Laws of motion valid होगा जब हम inertial frame of reference में होंगे। करेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं सेकेंड लॉ पे। अब सेकेंड लॉ जैसे होता है तो सबसे पहला पॉइंट आप यही रखोगे कि अगर ऑब्जर्वर inertial frame में है तो, नॉन inertial frame में है तो हमें एक मैथमेटिकल एडजस्टमेंट के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, that is pseudo force. लेकिन अगर हम यहाँ से देखें तो सेकेंड law से अगर आप देखोगे तो ये कहता है कि if observer is in inertial frame, non inertial में भी यूज़ कर सकते हैं, नॉन इनर्शियल में भी यूज़ कर सकते हैं, बट हमें क्या करना पड़ेगा, एक मैथमेटिकल एडजस्टमेंट यूज़ करना पड़ेगा। इनर्शियल लिख दिया और यहीं पे लिख सकते हैं we can use it, means this law, even from non-inertial frame of reference, but we have to make some mathematical adjustment, mathematical adjustment in doing so, in doing so. ऐसा करने के लिए आपको एक मैथमेटिकल एडजस्टमेंट लगाना पड़ेगा जो हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, और वही है सूडो फोर्स, वही है सूडो फोर्स। यहाँ तक बात समझ आ रही है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो हम देखो inertial frame of reference की बात कर ली हमने, तो जब भी हम inertial frame of reference में है तो हम इसको धूमधाम से लगा सकते हैं, नॉन इनर्शियल में उस एडजस्टमेंट के साथ लगाएंगे जो अगले लेक्चर में आप पढ़ोगे what is pseudo force. लेकिन अभी क्या है, inertial frame में आप हैं तो आप इसको धूमधाम से लगा सकते हैं। और inertial frame का मतलब क्या हो गया, कैसे पहचानेंगे कि अगर सच में अगर, अ, फोर्स जीरो है तो एक्सेलरेशन का जीरो होना ही पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि with certain assumptions we can consider, we can consider ground frame, ground frame as an inertial frame, ground frame as an inertial frame. यहाँ तो बात समझ आ रही है। वो सर्टेन कंडीशंस क्या क्या है, रोटेशन ऑफ अर्थ को हम इग्नोर मार रहे हैं, दूसरा इंटरप्लैनेटरी मोशन के लिए हम कुछ यहाँ पे लिख नहीं, समझ नहीं रहे हैं, डेराइव नहीं कर रहे हैं। तीसरा जो मोशन होना है, जैसे प्रोजेक्टाइल मोशन है तो हम भाई लिमिट में, ऐसा नहीं कि किसी की गर्लफ्रेंड कनाडा में रहती है और यहाँ से चिट्ठी लिखा पत्थर में बांध के फेंक दिया और वहाँ पे अपने एन एल एम अप्लाई कर दिया और अर्थ को inertial frame मान लिया, गलत हो जाएगा काम, ठीक है। तो या तो बातें समझ आ गई। तो अगर सच में inertial frame है तब सेकेंड law वैलिड है। और सेकेंड law क्या कहता है सर, जरा ध्यान से समझ लीजिए। तब हमारा सेकेंड law क्या कहेगा, F net external F net external must be equal to mass into acceleration, mass into acceleration. तो अब देखो ये सिस्टम के लिए भी वैलिड है, इंडिविजुअल बॉडी के लिए भी वैलिड है। कैसे हम समझेंगे, क्या समझेंगे, मैं सम, सब बता रहा हूँ। तो देखो ये नेट एक्सटर्नल फोर्स, ये क्या है, नेट एक्सटर्नल फोर्स, और ये एक्सेलरेशन ऑफ द सिस्टम। मैं सभी चीज़ें यहाँ पे ढंग से बताता हूँ। इसको हम एक्सेलरेशन ऑफ द सिस्टम बोल सकते हैं। कई बार हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं सिस्टम और सेंटर, नो, बिल्कुल भी दुविधा में, धीमे धीमे सब समझते चले जाएँगे, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन सब कुछ समझ आता चला जाएगा कि यहाँ पे सिस्टम का मतलब क्या हुआ। अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में सिस्टम का मतलब अलग अलग हो जाता है। आपने टीवी पे एक बड़ा फेमस सा वो देखा होगा, राजा रवीश कुमार, उसमें सिस्टम अलग चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो एक्सेलरेशन ऑफ द सिस्टम, और यहाँ पे ये जो सिस्टम डिफाइन होगा, यहाँ पे क्या होगा, कैसे हम सिस्टम मान सकते हैं, सारे बॉडी को सिस्टम का पार्ट मान सकते हैं। If the acceleration of all the connected और एसोसिएटेड बॉडीज आर इक्वल, मतलब मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन सब इसके कुछ एग्जाम्पल के साथ मैं आपको करवाऊँगा तो समझ आएगा आपको, बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है। तो यहाँ तक बातें समझ आ रही है सब। If the acceleration of all the connected और एसोसिएटेड बॉडीज आर इक्वल, तब हम उसको सिस्टम मान सकते हैं और इस पर नेट फोर्स लगा सकते हैं। अब मैं इसको समझाता हूँ कि कैसे क्या होगा कि भाई अगर एक मास, दो मास, तीन मास, तीन रख दिया सर, अब इस पे एम वन लगा दिया, इस पे एम टू लगा दिया, इस पे एम थ्री लगा दिया सर, ठीक है। तो अगर M one, M two, M three ऐसा रख दोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि अगर हमने कोई फोर्स अप्लाई कर दिया, स्मूथ सरफेस है सर, तो ऑब्जर्वेशन का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, इस बात का ख्याल रखिएगा। Observation plays the very important role if you solve the question of mechanics. Observation तगड़ी होगी तब आपको कॉन्सेप्ट आता है, तब आप बड़े आराम से बड़े अच्छे अच्छे सवाल करते चले जाएँगे, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अगर हमने एफ फोर्स लगा दिया तो एक एक्सेलरेशन आ जाएगा सिस्टम में सर। अब क्यों मैंने सिस्टम बोला, क्योंकि अरेंजमेंट इस तरह का है कि भाई चलेगा तो तीनों साथ चलेगा, तो कॉमन एक्सेलरेशन हो गया। अब इसके लिए कोई फिजिक्स नहीं लगानी थी हमें, ऑब्जर्वेशन। अगर यही ऐसा होता कि दो एक साथ रखे होते एम वन एम टू और तीसरा अलग होता, तो क्या तुम ऐसा लिख सकते कि तीनों एक साथ चलेगा? नो। तो ये सिंपल ऑब्जर्वेशन की बात है कि क्या आपने क्या ऑब्जर्व किया। तो अब अगर आप यहां से देखोगे so that F should be equal to M two plus M three into A.
ठीक है, अब हमने क्या किया, net force on this system, net force on this system equals to mass into acceleration. अब यहाँ पे हम ऐसा लिख सकते थे। अब यहाँ पे ऐसा लिखना क्यों गलत हो गया? एम थ्री ए ये नहीं लिख सकते हैं, F equals to M two A ऐसा नहीं लिख सकते, पहली दफ़ा कई बार गलती कर, कर लेते हैं गलतियाँ बच्चे, ये नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि भाई एम टू पे एफ फोर्स नहीं लग रहा, F is the force directly acting on M one. अब यहाँ से एम वन एम टू पे कुछ अप्लाई कर रहा होगा, एम टू एम थ्री पे कुछ अप्लाई कर रहा होगा, और उसका Newton's third law से भी देखेंगे उसका पेयर भी बन रहा होगा बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो एम वन पे नेट फोर्स एक एफ और एक दूसरा एम टू की वजह से अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा एक फोर्स होगा। तो अभी बस हमें ये समझना था कि जब भी हमारे पास ऐसा हो तो नेट फोर्स अगर दिया हो सिस्टम पे तो नेट फोर्स को मास इंटू एक्सेलरेशन लिख सकते हैं अगर हम न्यूटन सेकेंड लॉ का इस्तेमाल करना चाहते हैं। ठीक है सर, तो इस्तेमाल करके क्या बन जाएगा, यहाँ तक बात समझ आ रही है। तो तीनों एक साथ चल रहे थे इसलिए हमने ऐसा लिख दिया, अलग-अलग होते तो ऐसा ही लिखते। ठीक है, तो इसके क्वेश्चंस भी धीमे-धीमे चलते चले जाएँगे। अगर मान लो एक ब्लॉक है एम वन, इसके ऊपर रख दिया एम टू और इस पे अगर एफ फोर्स अप्लाई कर दिया, अब अगर दोनों का एक्सेलरेशन पूछेगा क्या बोलोगे? All the surfaces are smooth, जितने भी सरफेसेस दिख रहे हैं ऑल आर स्मूथ। तब अगर आपने ऐसा लिख दिया तो ये गलत हो जाएगा, आपने ऐसा लिख दिया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि M two is not the part of your system, although they were in perfect connection, there is a perfect contact between M1 and M2, but you cannot consider these two as a sim or, uh, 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 assume as a single system. बात समझ आ रही? क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोनों का कॉमन एक्सेलरेशन हो ही नहीं सकता। Someone is applying force on M1 and there is no any contact between M1 and M2 so that M2 can experience some force. मेरी बात समझ आ रही? So someone has applied force F on M1, तो acceleration जो मिलेगा सिर्फ M1 को मिलेगा, क्योंकि M2 पे किसी भी तरीके से इस फोर्स का कोई भी इंपैक्ट नहीं आ रहा है। वो अलग बात है थोड़े टाइम बाद ये नीचे गिर जाएगा, लेकिन हमें तो इसी मोमेंट पे पूछा गया। Then we have every right to write M1 into A, that's all. F equals to M one into A. अब यहाँ से A क्या हो जाएगा, F upon M लिख सकते हैं। और यहाँ पे अगर एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन ऑफ एम टू पूछते हैं तो क्या लिख दोगे, जीरो। आपको बिल्कुल घबराना नहीं, ऐसे छोटे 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 वीडियोस के तौर पे। अभी जैसे first law, second law, third law समझ आया, अगला वीडियो क्या होगा, कैसे सूडो फोर्स लिखते हैं, फिर टेंशन कैसे लिखते हैं, स्प्रिंग फोर्स कैसे लिखते हैं, एफवीडी कैसे बनाते हैं, वो सब धीमे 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 चलता जाएगा। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, हर कुछ आपको हम सम-, सिखा देंगे, समझा देंगे और JEE का काम हो जाएगा सर। अब आते हैं इस पर। ये ऐसा लॉ है जो उसमें सब कॉन्फिडेंट होते हैं जी, भयंकर कॉन्फिडेंस है। To every action there is an equal and opposite reaction. तो इसमें क्या-क्या मिसकॉन्सेप्शंस हो सकते हैं वो सभी समझना है। तो देखो, सबसे पहली बात, एक्शन रिएक्शन पेयर आया। सबसे पहली बात एक्शन रिएक्शन पेयर आया, तो अगर इस एक्शन रिएक्शन पेयर की बात करें, ठीक है, तो सबसे पहली बात ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये पहले आया तो ये पहला फोर्स, ऐसा कुछ हो, साइमल्टेनियस फोर्स है। तो हमेशा याद रखना है, सबसे पहला जो पॉइंट लिखेंगे, ये दोनों ही साइमल्टेनियस फोर्सेस हैं, मतलब दोनों एक साथ आते हैं। तो we don't have any proper logic to claim, uh, any, uh, force, uh, like action और रिएक्शन। साइमल्टेनियस है तो आप किसी को भी कुछ कह दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है सर। ऐसा नहीं कि ये पहले लगा तब मैंने गाली दी, नहीं ऐसा पर और हमने तुमको गाली दी तुम हमको गाली दोगे, हो गया Newton's third law. No, it is not like that. दोनों एक दूसरे को एक तरफ देते ना कि भी लव एट फर्स्ट साइट, वो एग्जाम्पल हो सकता है। एक ने देखा दूसरे ने देखा, एक ही मोमेंट पे दोनों को एक दूसरे में अच्छा ही दिख गई, तो थर्ड law हुआ। ऐसा नहीं कि भाई आपने कुछ बोला then reply, it is not third law, ठीक है। तो यहाँ तो बात समझ आ रही है, तो साइमल्टेनियस फोर्सेस हैं। दूसरा, जब भी देखोगे सर ये एक्शन रिएक्शन जो होगा ये टू डिफरेंट बॉडीज पे आता है। So that pair acts on different bodies, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी फिर दो तीन और पॉइंट्स लिखने मैं भी समझाऊँगा। इसका मतलब ये हो गया सर कि भाई if A is applying some force on B, then B will experience some force exactly of equal, uh, of the magnitude equal to A, but in opposite direction. और बेस्ट, बेस्ट एग्जांपल हमारे पास क्या है, gravitational force M one M two. इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स इधर आया, इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स इधर आया। तो अगर इस पे एफ लगा है तो इस पे भी एफ लगेगा, और आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है that F can be written as G M one M two by R square. In my opinion this is one of the best example. अब देखो एम वन ने एम टू पे एफ लगाया तो उसी टाइम पे एम टू ने एम वन पे एफ लगा दिया। ये सबसे बेहतरीन है सब कुछ समझ लेने के लिए। तो सबसे पहला क्या है, साइमल्टेनियस क्यों हुआ पता लगा? ऐसा है नहीं कि पहले एम वन ने लगा दिया फिर एम टू, दोनों एक साथ लगा हुआ। एक्ट्स ऑन डिफरेंट बॉडीज बिल्कुल लग रहा है। अब देखो तीसरा, दोनों सेम मैग्नीट्यूड का होगा, ठीक है जी, देखो दोनों इक्वल मैग्नीट्यूड है। तीस चौथा ऑपोजिट डायरेक्शन होगा, बिल्कुल ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन लिख सकते। पांचवा, दोनों सेम नेचर का होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर का हो तो दूसरा ग्रेविटेशनल नेचर का हो, जो हो ही नहीं सकता। इसका पेयर जो होगा, ठीक है, लव एट फर्स्ट साइट, ऐसा love and hate at first sight, तो दोनों क्या होगा, सिमिलर नेचर का होगा। तो अब सीधा कहते हो सेम नेचर, मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स का पेयर, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं होगा सर, ठीक है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भाई अगर आप देखोगे तो दोनों फोर्स एक ही लाइन पे आ रहा होगा सर, दोनों फोर्स एक ही लाइन पे आ रहा होगा। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, along the, along the same line. ये हमेशा याद रखना है, अलोंग द सेम लाइन, दोनों क्या होगा, हमेशा एक ही लाइन पे लग रहा होगा, दोनों क्या होगा, हमेशा एक ही लाइन पे लग रहा होगा। तो जब भी हम एक्शन रिएक्शन पेयर की बात करते हैं तो इन बातों का ख्याल रखना है कि दोनों डिफरेंट बॉडीज पे आएगा, ऑपोजिट डायरेक्शन का होगा, सिमिलर नेचर का होगा, इक्वल मैग्नीट्यूड होगा, एक ही लाइन के अलोंग आ रहा होगा। बात समझ आ रही है? तो देखो first law, second law, third law थोड़ा आप, अ, बेटर, बेहतर अभी महसूस कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से बात समझ आ गई, what is first law, what is second law and what is third law. इसका वेरी नेक्स्ट लेक्चर जो होगा उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, what is normal force and FBD. So normal force क्या होता है और एफबीडी क्या होता है, ये दोनों चीज़ें हम लोग इसके वेरी नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को समझ आ रहा है तो शेयर लाइक थोड़ा जरूर कर दिया करिए, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे, ओके।